बॉलियूड की होट एक्ट्रेस सनी लियौनी और अरबास खान की फिल्म तेरा इंतजार आज रिलीज हो चुकी है अरबास और सनी लियौनी की सिजलिंग केमेस्ट्री फिल्म में चार चांद लगा रही है आये देखते दर्शुकों की क्या राई है इस फिल्म के लिए मूवी काफी अच्छी थी एक जो हटके उनोंने कहानी दिखाने की सनी ने भी अपनी जो इक इमेज है उसे एकदम अगेंस जाके जो किरदान निभाया है तो वाकई काबिलेतारी साथ केमिस्ट्री अच्छी में कुछ खास बसंद नहीं क्योंकि बेसिकली सनी लिए जब कोई भी मूवी पर आती है और सब्सक्राइब क्या लग करने वाली है और अरवास खान के लिए अच्छा है वो अपने आपको मेंटें स्टेवल रखने के लिए अलग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं यह चीज एक बहुत अच्छी बात है सभी एक्टर्स को जो भी जूनियर्स आया हैं जो भी सीनियर्स में चीखने चीए कि एक स्टेरियो टाइप जो चीज है उसमें मग दिसो अलग अलग चीज़े तैयार करो एकदम लीक से हटके जो मूवी होती है वो मैं इसको कहना चाह कि अब यह हो गया मतलब यह एक्सपेक्ट नहीं कर रहा तो और ऐसा हुगा एक्टिंग इतनी अच्छी नहीं थी सणी कि ओविएस्टि में टाइम लगेगा अभी अपने आपको स्टेबल करने के लिए तो बागी स्टोरी को देखते वे मैं उसको दूंगा श्री स्टार्स फिर्म मुझे करफी अच्छी लगी और बाठी सिसी नॉमल स्टोरी जाज कराती हैं उसके ज़्यादा हटके ज़्यादा नहीं होगा मैं लेकिन हाँ थोड़ा पुसके नहीं पंखा इसको देखके मुझे लगा कि हाँ अच्छी हो सबीफी पर जो भी है बहुत अच्छा र तो थोड़ा सा अटपटा था देखने में दुनों की गेमिस्ट्री को अबर तो खीकता अच्छा था था प्यादा मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि यह जो तेरा इंतिजार का प्रोमो मुझे देखके बहुत एक्साइटेड थी कि मैं कब देखू इस मुवी को और आ बहुत अच्छा मैं उमीद करती हूँ कि अगले बार ऐसा कोई मुवी फिर से बनाए ताकि मैं उसको देख लूँ दो साल मुझे फिल्म बहुत अच्छी लगी मेरी फेवरेट स्टार से अडिलियोनी और दोनों की केमेस्ट्री है वो बहुत ही अच्छी है तो सनी लियोनी का होट अउतार साथ ही सनी और अरबाज की सिजलिंग केमेस्ट्री दर्शकों को खूब पसंद आ रही है अब देखना ये होगा कि आने वाले हफते में तेरा इंतजार बॉक्स ओफिस पर क्या कमाल कर पाती है केमरामन गोविन के साथ विदिता प्रता बॉलिवूर्ट सन डाटकॉम मुंबाई